Hello friends, welcome to my channel. तो वीडियो में ssc mts के answer key के बारे में बात करने वाले हैं कि ssc mts का answer key जो आप लोग का आज आने का संभावना है या फिर आप लोग का जो कुछ देर जो डिले किया जाएगा answer key में, क्योंकि आप लोग इसका बहुत दिनों से वेट कर रहे हो। और मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आज आने का संभावना है क्योंकि एसएससी का जो प्रीवियस एग्जाम्स हुए हैं उसमें जो एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद चार दिन के बाद जो आप लोग का जो है चौथा दिन में आप लोग का जो है answer key जारी कर दिया जाता है। इसके पहले हुआ था एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम हुआ था, तो उसमें जो चार दिन के अंदर आप लोग का जो है answer key जो जारी कर दिया गया था। तो संभावना यहाँ भी कि आप लोग का जो है आज जो है यानी कि जो चौबीस तारीख है, क्योंकि बीस को आप लोग का एग्ज़ाम खत्म हुआ है। आप लोग का जो जून में जो एग्ज़ाम इसका फिर से कंडक्ट हुआ था वो जो आप लोग का तेरह से लेके जो बीस तक जो कंटिन्यू चला, उसके बाद आप लोग का यहाँ पर जो है आज चौबीस तारीख हो गया, यानी कि बीस से चौबीस देखोगे तो चार दिन का टाइम हो गया। तो संभावना है कि आज शाम तक हो सकता है आप लोग का जो answer key का जो लिंक है उसको एक्टिवेट कर दिया जाए, क्योंकि आप लोग का जो स्टूडेंट्स जो मई के मंथ में एग्जाम दिए वो बहुत दिनों से उसका वेट कर रहे हो कि सर जो कब तक जो answer key जो है वह जो जारी कर दिया जाएगा। तो ज़्यादा आप लोग का वेट नहीं करना पड़ेगा, आप लोग का answer key जो जल्द से जल्द जो आउट कर दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो मैं एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट में फिलहाल यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर जो है एसएससी सीपीओ पेपर टू का जो फाइनल answer key उसको आउट कर दिया गया है, मार्क्स भी जो आउट कर दिया गया। तो आप लोग का यहाँ पर जो संभावना है कि आप लोग का भी जो है answer key जो जल्द से जल्द जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सीपीओ का जो बचा हुआ था आप लोग का जो marks and final answer key जारी नहीं किया गया था। तो यहाँ पर देख सकते हो तेईस जून यानी कल इसको जो अपलोड कर दिया गया यहाँ पर। तो चांसेस है कि आज शाम तक जो एट्टी परसेंट चांसेस है, संभावना है कि आप लोग का जो answer key जो शाम तक जारी कर दिया जाएगा। अगर शाम तक आप लोग का answer key नहीं आता है तो फिर चांसेस है कि कल या परसों यानी पच्चीस या छब्बीस को कंफर्म आप लोग का जो answer key जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि फिर ट्वेंटी सेवन से जो है एसएससी फेज इलेवन का एग्जाम जो कंडक्ट होने वाला है। तो आप लोग को वेट करना, आज शाम तक देखिए चांसेस है कि जो है आप लोग का answer key आ जाएगा। एंड कभी भी कोई भी जो है अपडेट जो एसएससी की तरफ से आप लोग का ssc mts के answer key के रिगार्डिंग कभी भी अगर आप लोग का answer key भी जारी होता है तो मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट का। Thank you.